सारे जने मुठी बंद करके हाथ उपर करके और पूरे जोश से बोलेंगे भारत मता की इनकलाब वंदे वंदे आदमपुर में बहुत रिष्तेदारियां हमारी मेरे चाचा जी आदमपुर ब्याय हुए हैं मेरी चाची आदमपुर की हैं मेरा एक भाई आदमपुर ब्याया हुआ हैं मेरी भाबी आदमपुर की हैं और दूर की रिष्तेदारियां तो कितने चाचे ताउ मामा मामी कितने स आप सब लोगों को मैं प्रणाम करता हूं जब मैं इस आर में नौवी क्लास में पड़ा करता था नौवी दसमी मैंने केंपस स्कूल से करी फिर ग्यारवी बार वी डी एन कॉलिज से करी उस टाइम छोटे सा बच्चा था शर्मीला पड़ाई में अच्छा था फस्त आया करता था और ग्यारवी बारवी में पूरे अर्याने में कुरक्षेतर और युन्ँवेस्टि में छटी पोजिशन आई थी मेरी ग्यारवी मैं भी बारवी में उस टाइम जिंदगी में नहीं सोचा था कभी राजनीती में जाएंगे उस टाइम कभी दूर दूर तक सपने में नहीं आया था कि किसी दिन भगवान इस पोजीशन पर इधर पहुचा देगा लेकिन भगवान की अपनी माया है जी जिंदगी का क्या पता चलता है भगवान कहीं भी ले जाता है जिंदगी को फिर मैं हर्याने से आयाईटी गया इंजिनिरिंग करके फिर दिल्ली मेरी करम भूमी बनी आज यहां पे मेरे इतने रिष्टेदार बैठे हैं इतने दोस्त बैठे हैं बाई बतीजे बैठे हैं एक ही बात कहना चाहूंगा मैं जहां भी गया हर्याना से आपका सिर जुकने ने दिया मैंने हर्याने का सिर उपर रखा दिल्ली में आज इतने काम कर रहा हूं मैं दिल्ली के इतने स्कूल ठीक कर दिये स्कूल शांदार कर दिये सुना अपने दिल्ली के स्कूल अच्छे हो गए दिल्ली के स्कूल इतने अच्छे कर दिये सारे कहते हैं हर्याने का छोड़ा है दिल्ली के स्कूल हमने इतने शांदार कर दिये इसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है पूरी दुनिया में दो साल पहले अमरीका के राश्ट्रपती दिल्ली आये उस टाइम अभी तो जो बीडेन है उस टाइम डोनाल्ड ट्रम्प होते थे राश्ट्रपती अपनी धर जब वो दिल्ली आये मिलेनिया ट्रम्प बोली भाई मैंने केजरी वाल के स्कूल के बारे में बहुत सुना मैं केजरी वाल का स्कूल देखने जाऊंगी बड़ी बात है वाई साब है कि नहीं है बोली मैंने केजरी वाल के स्कूल के बारे में सुना है मैं केजरी वाल का स्कू मोजी जी ने बहुत समझाया, बैन मानजा, जिद ना कर, तेर को मैं दूसरे स्कूल दिखा देता हूँ, केंदर सरकार के दिखा देता हूँ, दूसरे राज्जे सरकारों के दिखा देता हूँ, लेकिन, वो ये कह रहे हैं कि हर्याने में स्कूल बंद कर दिये मैं आउंगा मैं बात करूंगा उसकी बच्चे चिंता ना करो वो ये कह रहे हैं हर्याने में स्कूल बंद कर दिये मैं उसकी बात करूंगा चिंता ना करो बैटो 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 मैं उसकी बात उठाऊंगा उसकी अमरीका के राष्ट्रपती की पतनी दिल्ली के स्कूल देखने के लिए आई अमरीका का राष्ट्रपती पूरी दुनिया में गुमता है उसकी पतनी उसके साथ गुमती है किसी देश में मिलेनिया ट्रंप किसी का वैसे तो पूरे देश का सीना चोड़ा हो गया कि अमरीका की राष्टपती हमारे स्कूल देखने आई सरकारी स्कूल की बात कर रहा हूँ मैं लेकिन अर्याने वालों का ज़्यादा सीना चोड़ा हुआ अर्याने का लाल, हराने का छोड़ा, आपका अपना हमने दिल्ली के अंदर अस्पताल बड़े, सरकारी अस्पताल इतने शानदार कर दिए इतने अच्छे कर दिए सरकारी अस्पताल एर कंडिशन्ड, सारी दवाईयां मुफ्त कर दी, सारे टेस्ट मुफ्त कर दिए आपका दस रुपे का खर्चा हो चाहे बीस लाख रुपे का खर्चा हो सारा इलाज मुफत है दिली के अंदर चाहे अमीर आदमी हो चाहे गरीब आदमी हो सबका इलाज मुफत है सबका इलाज मुफत है महला क्लिनिक खोल दिये जगे जगे महला क्लिनिक देखने के लिए नौर्वे की प्रधान मंत्री आई नौर्वे की प्रधान मंत्री दिल्ली के लिए और बोली अपने मीडिया में कि केजरीवाल जैसे महला क्लिनिक पूरी दुनिया में खुलने चाहिए दिल्ली में हमने बिजली 24 घंटे कर दी दिल्ली में हमने बिजली मुफ्त कर दी बिजली मुफ्त कर दी बिजली 24 गंटे कर दी यह जादू है भाई साब मुफ्त बिजली और 24 गंटे बिजली यह उपर वाले ने वर्दान दिया है केवल केजरी वाल को कि भाई यही कर सकता है मुफ्त भी कर सकता है और 24 गंटे भी कर सकता है ये वर्दान और किसी को नहीं मिला केवल मेर को मिला हुआ है उपर वाले की दया है उपर वाले की कृपा है मैं मुफ्त भी विजली देता हूं और 24 जीरो भी लाते हैं और दिल्ली में पिछले पान साल में बाहिसा बारा लाख बच्चों को मैंने रोजगार दिलवाया है, 12 लाक बच्चों को, अब मेरा भाई है, भगवंतमान, पंजाब का मुख्यमंत्री बनाए है, इन्होंने ब्रश्टा चार खतम कर दिया है, सारे सरकारी दफ्तरों से, अब आप किसी दफ्तर में चले जाओ, इन्होंने कर दिया, क मोबाईल आउन कर लो, इनके पास रेकॉर्डिंग बेज दो, अफसर 24 गंटे के अंदर सस्पेंड कर दिया जाता, किसी की हिम्मत नी है, पैसे मांगने की, अभी इनकी सरकार को छे मिने भी नहीं हुए, सो महला क्लिनिक खोल दिये, और बाई साब, जीरो बिजली के भी लि लगए पंजाब में भी, स्कूल भी ठीक करने चालू कर दिये इनोंने, अब मैं अर्याने वालों से कह रहा हूं, पूरी दुनिया के स्कूल ठीक करता गूम रहा हूं मैं, पूरी दुनिया के स्कूल ठीक करता गूम रहा हूं मैं, पूरी दुनिया में महला क्लिनिक बनाता गूम रहूं मैं, पूरी दुनिया की बिजली मुफ्त करता गूम रहूं, अर याने वाले तुम भी करा लो मेरे से, भई मेरे जनम भूमी है, मेरा अपना ही राज्य है, मेरा अपना ही गाउं है, आप क्यों नहीं कराते मेरे से, अर्याने के भी स्कूल ठीक करा लो, वो खटर साब रोज स्कूल बंद करते गूम रहे हैं, वो बच्चा भी खड़ा होके चिला रहा है, सरकारी स्कूल बंद करते गूम रहे हैं, बताओ, सरकारी स्कूल बंद कर देंगे काम, आदमी अपने बच्चों को काम भीजेगा, 18 लाख बच्चे पढ़ते हैं रियाने के सरकारी स्कूलों में, कबार खाना बना रखा है सरकारी स्कूलों को इन्होंने, है की नहीं है, मजबूरी में बेजता है काम आदमी अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में, दो पैसे आजाएं आदमी प्राइवेट में बेजता है, डिली में हमने उल्टी गंगाबादी डिली में बाइसा पिछले दो साल में तीन साल में चार लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट से कटवा के सरकारी स्कूल में करवाए है बड़ी बात है अब अमीर लोग भी अमीर लोग भी अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से नाम कटा कटा के सरकारी स्कूल में करा रहे हैं दिल्ली के अंदर अर्याने में भी करा लो यार मेर से यह मैं कर दूँगा अर्याने में भी अर्याने के स्कूल भी ठीक कर दूँगा करने आते हैं मिर को अर्याने के स्कूल ठीक करा लो प्राइवेट स्कूलों को ठीक कर दिया मैंने दिल्ली में पहले अर साल फीस बढ़ा दिया करते थे अनाप शनाप development fund, picnic fund, library fund phalana fund, dimka fund सारे fund बंद कर दिये हमने का खबरदार कोई फीस बढ़ाएगा तो सारे स्कूलों की audit करा दी private वालों की चुप हो गए सारे घर जाके बैठ गए थोड़ा सा हरी आने के लिए भी मेरे से काम करा लो यार आप का ही छो रहा हूं पूरे बास साथ ही इनके पास सिफारिश आती है भग्वंट जी कह रहे हैं कि दिली के सरकारी स्कूल में अडमिशन करा दो जह mu private school में admission कराने की सिफारिश नहीं है दिली के सरकारी स्कूलों में admission कराने की सिफारिश आती है अपने को सरकारी स्कूल बहुत बढ़ाने है बंद नहीं करने है और उनको शांदार बनाना है ये बंद कर देते हैं कहते हैं जी बच्चे कम हो गए बच्चे कम क्यों होगए तुमने बेडा गर्क कर दिया टीचर है नहीं बेडा गर्क करखा सरकारी स्कूलों का कौन बेजेगा अपने बच्चों को आज शांदार बना दो सरकारी स्कूलों को देखो जंता बेजनी चालू करेगी स्कूल ठीक करने हैं शिक्षा ठीक करनी है अस्पताल ठीक करने हैं दिल्ली में जैसे में ने अस्पिताल ठीक कर दिये, बगवंतमान जी ने महला क्लिनिक बना दिये, ये महला क्लिनिक अर्याने वाले तुम भी बनवालो मेरे से मेरे को आते हैं बनाने हैं। बिजली मुफ्त चाहिए नहीं चाहिए? किस-किस को चाहिए हाथ खड़े करके बता दो, ये कैमरे वाले दिखा दो जारा सी, सारों ने सब को मुफ्त बिजली जीए, कहते हैं केजली वाल फ्री की रेवडी माट रहा है, ये एक-एक मंत्री इनका, एक-एक मंत्री को चार-चार अजार यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है, हर महीने, वो फ्री की रेवडी नहीं है, केजली वाल ने तीन सो यूनिट मुफ्त दे दी, लोगों को कहते हैं, फ्री की रेवडी बाट रहा है, अरे पैसे चोरी तो नहीं कर रहा यहा, ո्विस बैंक में तो नहीं ले जा रहा जनता में अहीं बांट रहा हूं जनता की सीस मिलती है, करोड़ों व्लोकों का मुफ्त इलाज कर दिया मैंणे दिली में, मेरे पास क्या है, जी फककड आद्मी हूं मेरे पास कुछ नहीं है. ना मेरे बैंक अकाउंट में बैजा, ना मारे इन्मोने CBI भी भी बैज ली, मेरे पास कुछ नहीं है. बस जन्ता की दुआयाइ है, जन्ता का आशिरवाद है, जो करोड लोगों का इलाज कराया, जिन लागों के बच्चों को हमने अच्छी शिक्षा दिया उनका आशिरवाद है मारे साथ तो दोस्तों दो साल बाद हर्याने का चुनाव है एक मौका अपने लाल को दे के देख लो एक मौका केजरी वाल को एक मौका दे दो हर्याने को ना बदल तू तो मेरे को लात मार के अर्याने से बार भैक देना दुबारा अर्याने में नहीं आऊंगे मन्जूर है दो साल बाद चुनाव है लेकिन उसका ट्रेलर अभी है उसका ट्रेलर अभी है हम आदमपुर में बैठे हैं आदमपुर का चुनाव तीन चार महीने बाद है अब ही जो आपका मौझूदा विधायक है मेरे को बताया गया 1998 से 24 साल से विधायक है वो उसने कुछ अच्छा काम करा हो तो उसको वोट दे देना और नहीं करा हो तो इस बार बदलाव लाना इस बार अपने को चेंज लाना परिवर्तन लाना है 2019 में हम पंजाब में एक सीट जीते थे भगवंत मान जी जीते थे संगरूर से एक सांसद बने थे 2019 में 2022 में हमारी सरकार बन गई पंजाब के अंदर आज 2022 में आदमपुर की सीट जिता दो आपको यकीन दिला रहा हूं 2024 के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार अर्याने के अंदर बने हैं एक टाइम था जब आदमपुर की टोर होती थी पूरे अर्याना के अंदर जब आदमपुर के चोधराट होती थी पूरे अर्याने में नाम था आदमपुर का कहा गयी टोर इस बार आम आदमी पार्टी को जिता दो पूरे देश में चेन्नई में वेस्ट बंगॉल में आसाम में कैरला में चर्चे ओजाएंगे आदमपूर में केजरीवाल की पार्टी जीत गई आदमपूर में सारी दुनिया जाएगी नक्षे पे आदमपूर भी है सारी दुनिया जाएगी चौदराट वापस आजाएगी और आदमपूर गेट होगा उस गेट के जरीए आम अदमी पार्टी हर्याने के अंदर 2024 में सरकार बनाएगे और आज मैं इस मंच से खास कर जितने मेरे युवा बच्चे हैं, युवा भाई हैं युवा बहने हैं उनको अपील करना चाहता हूँ आपको लगना पड़ेगा नई राजनीती लेके आनी है ये पुरानी राजनीती खतम करनी है इन लोगों ने लूट लिया अपने को सारी पार्टी ने मिलके ये चाहिए ये पार्टी हो चाहिए वो पार्टी हो अपने घर भरने के सिवा इनोंने कुछ नहीं करा आम आदमी पार्टी नई पार्टी है नए चेहरे हैं नई उर्जा है नए विचार हैं नए विचार लेके आओ नया हर्याना बनाएंगे सारे जने मिलके कुछ लोग बोले मेरे को यहां बिश्णोई इतने हैं जी जाट इतने हैं जी बनिये इतने हैं जी ब्रामन इतने हैं जी मैं पूछना चाहता हूँ सबको अपने बच्चे पढ़ाने हैं नहीं पढ़ाने हैं पढ़ाएगा तो केजरी वाली सबको मुफ्त बिजली चाहिए नहीं भी चाहिए मुफ्त बिजली देगा तो केजरी वाली तो चाहे आप बशनोई हो, चाहे आप जाट हो, चाहे आप बरामन हो, चाहे आप बनी हो, आपके बच्चों को नौकری और शिक्षा़ तो केज़री वाली दे सकता है, जी बाची सबको आजमा के देख लिया आप लोगों मैं एक और ज़रूरी बात आज आपसे करना चाहता हूँ इतनी महंगाई हो रही है चारों तरफ महंगाई हो रही है हो रही है कि नहीं हो रही है दुखी हो कि नहीं हो महंगाई से मैं कई लोगों से पोचता हूँ भई महंगाई क्यों हो रही है बोले जी अपने आप ही हो रही है अपने आप ही हो रही है अपने आप कैसे हो रही है जी महंगाई बोले जी बगवान ने करक्थी है बताओ बगवान का बैर है कि आप से बगवान महंगाई क्यों करेगा क्यों हो रही है महंगाई कि इन्होंने अनाफ शना पिछले कुछ सालों में इतने टैक्स लगा दिये इतने टैक्स लगा दिये अच चीज बता हूं यह ंच इतने लोग बैठे हैं टैक्स कौन-कौन बरता है जर्वी आथ KHđडे करो ये कई लोगों ने आथ नहीं खड़े करें आपको पता नहीं एक बच्चा पैदा हुआ बच्चा भी टैक्स बरता है आप एक रोटी खाते हो एक रोटी पे एक रुपए का GST लगता है आप दही का प्याला खाते हो एक कप दही जब खाने जाओना भी खाना निखाया होगा सारे जने घर जाओगे एक कप दही के उपर एक रुपया GST लगता है आपने ये जितने कपड़े पहन रखे हैं इस पे टैक्स लगता है आपका पंखा चलता है पंखे पे टैक्स लगता है बिजली पे टैक्स लगता है दही पे टैक्स लगता है शै इस वज़े से महंगाई हो रही है, बस सांस लेना ही बाकिया, चिंता ना करो, एक बार ही और आ गए तो उस पे भी लग जाएगा टैक्स, अब ये आईडिया मत दो, वो सुन लेंगे, सब चीजों पे टैक्स लगा दिया, जी भी पिछले थोड़े दिन पहले इन्होंने, चाच पे टैक्स लगा दिया, गेहूं पे टैक्स लगा दिया, चावल पे टैक्स लगा दिया, शैद पे टैक्स लगा दिया, हर चीज पे खा पाने पिने की चीजों पे टैक्स नहीं लगाया था तो ये इतना लाखों करोडों अर्बों खर्बों रूपया जो इनका ये टैक्स जो आप देते हो रोटी पे देते हो चावल पे देते हो ये कहां जाता है ये सारा पैसा इनके सरकार के पास जाता है और सरकार इस अर्बों खरबो रुपय का क्या करती है मैं आप से पूछना चाहता हूँ कोई आपके इलाके में कोई सड़क बनी हो बिछले पांच साथ साल में कोई स्कूल बनाओ कोई अस्पताल बनाओ कोई सरकारी काम हुआ हो कोई दूर दूर तक सरकारी काम दिखाई नहीं देता तो यह अर्बो खर्बो रुपया जा का रहा है यह जा रहा है इनके दोस्तों की जेब में मैं आज लिस्ट लेके आया हूँ यह इनके दोस्तों के अर्बो खर्बो के उन्होंने बैंकोंसे करजे ले रखे हैं, किसी ने 5,000 क्रोड किसी ने 10,000 क्रोड और जब करजे वापस करने की बात आई, बैंक आया उनके पास, तो उनकी नियत खराब हो गई वो इनके पास गए बोले जी हमारे करजे माफ करा दो ये किसानों के करजे माफ नहीं करते ये स्टूडेंट्स के करजे माफ नहीं करते इन्होंने अपने अरब पती खरब पती दोस्तों के करजे करोडो करोडो के लाखो करोडो के करजे माफ कर दी जैसे मैं बताता हूं आपको मैं लिस्ट लेके आया हूं इनोंने इनका एक दोस्त है उसने 87,000,000,000 रुपे का करजा ले रखा है एक आदमी ने 87,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 हजार करोड रुप़े का करजा सारणा माफ कर दिया दस लाख करोड रुप़े के करजे माफ कर दिया इन्होंने आपके टैक्स के पैसे से इसलिए महँगाई हो रही है और जब पैसे कम पड़ जाते हैं कोई दोस्त आता इनका कहता है जी मेरे साथ अजार करोड है मेरे को माफ कर दो तो ये अपने मंतरी को बलाते हैं कहते हैं चार्च पे टैक्स बढ़ा दो तो चार्च पे टैक्स बढ़ा देते हैं जो पैसा आता है उससे अपने दूसरे दोस्त का करजा माफ कर देते हैं फिर एक और दोस्त आता है, कहता है जी मैंने नौ आजार करोड़ का कर्जा ले रखा है, मेरा माफ कर दो. फिर ये मंतरी को बलाते हैं, कहते हैं दई पे टैक्स बढ़ा दो. दई पे टैक्स बढ़ा दो. ये जितनी बात कह रहा हूं, मैं सच बोल रहा हूँ अगर मैं कुछ भी जूट बोलूँगा ये केस कर देंगे कल मेरे उपर पढ़ा लिखा आदमी हूँ मैं इंकम टैक्स का आदमी हूँ सब समझता हूँ इनके चोरी चकारी सारी अभी इनोंने दिल्ली में हमारी सरकार गिराने की कोशिश करी सोचो इनकी हिम्मत दिल्ली में हमारे सत्तर मैंसे 62 सीट हमारी है इनोंने प्लानिंग बनाई केजरीवाल के 40 MLA तोड़ेंगे इनोंने का 20-20 करोड रुपे में MLA खरीदेंगे हमारे MLA को मिले ये लोग एक-एक MLA को मिले बोले 20 करोड रुपे ले लो केजरीवाल की पार्टी छोड़ दो BJP में आ जाओ मंत्री भी बनाएंगे और 20 करोड भी देंगे पर भाई साब हमारे सारे इमानदार आदमी हैं अच्छे लोग हैं शरीफ लोग हैं सब ने आके मिर को बता दिया चालीस अमेले तोड़ने थे इनको 20-20 करोड के इसाब से 800 करोड रुपे लेके आए थे यह 800 करोड रुपे बताओ जी कहां से आया 800 करोड रुपे अब इन्होंने मध्यपरदेश में सरकार तोड़ी कितने अमेले खरीदे वाँ पे फ्री में थोड़ी खरीदे कोई कह रहा है 50 करोड में खरीदे कोई कह रहा है 40 करोड में खरीदे इन्होंने मध्यपरदेश में सरकार तोड़ी इन्होंने करनाटक में सरकार तोड़ी इन्होंने गोआ में सरकार तोड़ी 277 एमेले खरीदे चुके अभी तक ही है 277 20-20 करोड रुपे के हिसाब से भी लगा लो 6000 करोड रुपे इन्होंने एमेले खरीदेने में लगा दिये यह पैसा कहां से आया जी यह आपके टैक्स का पैसा है यह जी-एस्टी का पैसा है यह दूद दही के उपर टैक्स का पैसा है इसलिए महंगाई हो रही है भाई साब इसलिए समझ के जाना आज मैं एक स्पेशल मिशन को लेके आया हूँ आपके बीच में देश को आजाद हुए 75 साल हो गए 75 साल कमनी होते इन 75 सालों में कितने देश हम से आगे निकल गए कितने देश हम से आगे निकल गए सवाल उठता है हम पीछे क्यों रह गए हम किसी से कम थोड़ी हैं बाई साब मैं हमेशा कहता हूँ उपर वाले ने जब इनसान बनाया प्रिथवी के उपर सब से इंटेलिजन्ट लोग उपर वाले ने इंडिया में बनाये थे भारत में बनाये थे सब से इंटेलिजन्ट लोग फिर हम पीछे क्यों रह गए हमारा देश गरीब क्यों रह गया हमारे बच्चों को अच्छी शिक्षा क्यों नहीं मिलती हमारे लोग अनपड क्यों रह गए यह प्रश्ण उठता है हमारे पास किस चीज की कमी है भगवान ने उपर वाले ने भारत को सब कुछ दिया है नदियां दिया है, पहाड दिया है खनीज पतार दिया है, फसले दिया है, जड़ी बूटियां दिया है समुद्र दिया है, सब कुछ दिया है फिर हम पीछे क्यों रह गए तो दोस्तों ये 75 साल में इन नेताओं और इन पार्टियों ने गंदी राजनीती करी है राजनीती के सिवा कुछ नहीं करा अपने घर भरने के सिवा कुछ नहीं करा एक ही उमीद है उसी के लिए निकलाओं मैं दिली से पूरे देश में जाओंगा 130 करोड़ लोगों को इकठा करना है इस देश के जिस दिन 130 करोड़ लोग इकठे हो गए भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनने से कोई नहीं रोक सकते हमें भारत को इंडिया को नंबर वन देश बनाना है बनाना है की नहीं बनाना है भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना है की नहीं बनाना है हमें अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी पड़ेगी बच्चों को रोजगार देना पड़ेगा अच्छा इलाज करना पड़ेगा स्कूल खोलने पड़ेंगे अस्पिताल खोलने पड़ेंगे जब तक यह नहीं हो गए तब तक भारत दुनिया का नंबर वन देश नहीं बन सकता 75 साल पहले हम सारे कठ्थे हुए थे हमने अंग्रेजों को ठाके बार फैक दिया एक बार फिर सारे कठ्थे हो जाओ भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाएंगे मिलके बनाएंगे